तो दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे channel ssc vlog with raju में। तो यह वीडियो हम लोग लाए हैं यूपी कांस्टेबल वैकेंसी के बारे में। इस वीडियो में हम लोग सभी चीज़ों में डील करेंगे, जैसे कि हुआ टोटल वैकेंसी अपनी कितनी, पोस्ट कौन सी है, किस पोस्ट के लिए ये वैकेंसी है और कैंडिडेट कितने अपेयर करेंगे, कंपटीशन टफ है या हार्ड है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा और एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा, सभी चीज़ों के बारे में बात करते हैं। चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी एक आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इस वीडियो में कुछ सीखें या आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। यह आपके लिए बिल्कुल फ्री है, लेकिन इससे हमारी बहुत मदद होगी। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो नंबर एक पे देखते हैं हमारी टोटल वैकेंसी कितनी। तो आप सभी देख सकते हैं हमारी टोटल वैकेंसी बावन हज़ार छः सौ निन्यानबे है। ये बढ़ भी सकती है और मतलब अप्रॉक्स आप मान लीजिए तिरपन हज़ार के अप्रॉक्स आएगी, ठीक। तो किस पोस्ट पे के लिए है ये बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे वैकेंसी? कांस्टेबल एंड फायरमैन के लिए है, ठीक। और कितने कैंडिडेट अपेयर होंगे इसमें? अराउंड ट्वेंटी लाख, मतलब बीस लाख बच्चे अपेयर होंगे इसमें। आपके यूपी के भी होंगे और अदर स्टेट के भी होंगे। और हाँ, एक मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बताना चाह रहा हूँ कि जैसे अदर स्टेट के बच्चे यूपी में आएंगे पेपर देने, वो किसी भी कैटेगरी के एससी हों एसटी हों, तो अपने आप ही जनरल में आ जाएंगे। या आप जैसे यूपी के हैं, आप किसी अदर स्टेट में गए पेपर देने, अगर आप एससी हैं अदर स्टेट में, आप जैसे बिहार कांस्टेबल का गए देने, तो आप वहाँ जनरल में आ जाएंगे, ठीक। चलिए ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, समझ लीजिए। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लीजिए, मतलब कौन बच्चे पेपर दे सकते हैं। तो वह बच्चे पेपर दे सकते हैं जिन्होंने ट्वेल्थ पास कर लिया है और उनकी आयु भी इसमें रहेगी, मतलब एज क्राइटेरिया कह रहे हैं, एज भी मैटर करेगा, एटीन प्लस एज होनी चाहिए, ठीक। अब देखते हैं एग्ज़ाम कौन कंडक्ट कराएगा, अपनी स्टेट गवर्नमेंट कराएगी, ठीक। मोड ऑफ एग्ज़ाम क्या रहेगा, ऑनलाइन मोड में रहेगा। और ड्यूरेशन कितनी रहेगी, मतलब कितने समय में पेपर होगा, तो इसका टोटल ड्यूरेशन टू our मतलब एक सौ बीस मिनट रहेगा, ठीक। अब इसमें हम लोग देखेंगे कितने क्वेश्चन आएंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने, वन फिफ्टी क्वेश्चन, डेढ़ सौ क्वेश्चन रहेंगे। और मार्क्स फॉर ईच क्वेश्चन, मतलब क्वेश्चन है तो उसके लिए कितने नंबर, एक क्वेश्चन कितने नंबर का होगा हमारा, तो एक क्वेश्चन हमारा दो मार्क्स का होगा, ठीक। और नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है, नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल है, यस, जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव, मतलब एक चौथाई के है नेगेटिव मार्किंग, मतलब अगर आपका चार गलत है तो एक आपका सही काट दिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो आगे अब हम लोग बात करेंगे इसका लैंग्वेज ऑफ एग्ज़ाम कौन सा है, मतलब कौन कौन से लैंग्वेज में एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा, तो यह हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में होगा। अब देखते हैं सिलेक्शन प्रोसेस कैसा होगा। सिलेक्शन हमारे चार स्टेप में होंगे। पहला तो ऑनलाइन एग्ज़ाम जो क्लियर कर लेंगे, ठीक, उनका होगा। फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका होगा। मैंने देखिए हालांकि सब चीज़ लिखा है, लेकिन मैं आपको एक बार फिर से बता रहा हूँ जैसे कुछ आपको ना क्लियर हो। और फिर पीएसटी, पीएसटी आप पूछेंगे आप ये क्या है, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, मतलब आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं या नहीं। अब हाँ, जैसे कि फील्ड जॉब है तो पीईटी भी है, मतलब इसमें आपकी एलिजिबिलिटी भी देखेंगे कि आप उस लायक हैं कि नहीं, मतलब फील्ड जॉब है तो इसमें वर्क जो लोड रहेगा। पेपर टाइप कैसा रहेगा, एमसीक्यू ऑब्जेक्टिव टाइप। एक आपको प्रश्न दिया होगा उसमें चार ऑप्शन होंगे। जैसे अब दिया है राम किसका भाई है, अरे सॉरी राम, राम जी का भाई कौन था, भगवान मतलब लॉर्ड राम का भाई कौन था। अब उसमें आपको क्वेश्चन दिया गया है कृष्ण, बलराम, सुदामा और लक्ष्मण, तो इसमें आपको एक करेक्ट करना है, जो सही वो आप बताएंगे, ठीक।
तो एग्ज़ाम पैटर्न देख लेते हैं। हिंदी के 37 क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। मैथ्स के 21 क्वेश्चन रहेंगे, रीजनिंग के 55 क्वेश्चन रहेंगे, जीके जीएस के कितने क्वेश्चन हैं, 37 क्वेश्चन। हर क्वेश्चन दो दो नंबर का है और सबसे ज़्यादा इसमें वेटेज देखिए आपका रीजनिंग का है। तो आपकी अगर रीजनिंग स्ट्रांग है तो आपके बहुत ही अच्छे चांसेस हैं पेपर क्वालिफाई करने के। आप अपना रीजनिंग और हिंदी अच्छे से तैयार कर लीजिए, आपका समझिए पेपर का 50% आपने कवर कर लिया। देखिए 110 और 74 मतलब एक सौ चौरासी नंबर हो गया और इसका 50% के ऊपर आपने पेपर अपना कंप्लीट कर लिया, ठीक है। तो सब क्वेश्चन दो दो नंबर के मैं पहले ही बता चुका हूँ, ठीक। तो ये आपका हो जाएगा टोटल 300 नंबर का। चलिए अब आगे देखते हैं। एज फॉर मैन, एज मैंने बता दी है लेकिन अब मैं फिर से एक बार बता देता हूँ, मैंने टॉपिक रखा था। एज फॉर मैन 18 से 22 साल के लड़के जो हैं वो पेपर दे सकते हैं, ठीक। बहुत ही अच्छा मौका है। तिरपन हज़ार अप्रॉक्स वैकेंसी और एज क्राइटेरिया भी देखिए चार ही साल का दिया, ये नहीं कि 18 से 30 साल 40 साल, बहुत ही कम बच्चे रहेंगे। एज फॉर वुमेन 18 से 25 साल की, मतलब महिलाओं के लिए कितनी उम्र निर्धारित की गई है, 18 से 25 साल की महिलाएं इस पेपर को दे सकती हैं। और हाइट, हाइट अब देख लेते हैं, मेल मतलब, अ, मेल की कितनी हाइट रहेगी, एक सौ आठ, एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर, ठीक है। और फीमेल की कितनी रहेगी, one fifty two for female, एक सौ बावन सेंटीमीटर फीमेल के लिए मांगी गई है, ठीक है। अब चेस्ट देखते हैं, चेस्ट, अ, मेल के लिए मांगा गया हमारा 79 टू 84 सेंटीमीटर है, ठीक है दोस्तों। फीमेल के लिए, फीमेल के लिए चेस्ट नहीं मांगा जाता है, ठीक। अब रनिंग देखते हैं, रनिंग मेल में कितनी मांगी जाती है, 480 मीटर 25 मिनट में, 480 metre in 25 minute you have to run, ठीक, for male candidate. And for female candidate 240 metre you have to run in 14 minute, ठीक है दोस्तों। ये आपका क्लियर हो गया। अब देखिए इसकी सैलरी, मेन मुद्दा तो यही है, सैलरी कितनी मिलेगी। सैलरी आप देखिए ग्रेड पे बहत्तर सौ का ग्रेड पे है, ठीक। Seven C P C initial basic pay के हिसाब से आपको इक्कीस हज़ार ये होगा। और ग्रॉस मंथली सैलरी मतलब टोटल आपको कट पिट के सब मिलेगी तीस हज़ार से चालीस हज़ार इन हैंड आपको मिलेगी। तो यह है हमारी पूरी वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को हमारे लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ये तो आपके लिए फ्री है और इससे हमारी बहुत ही मदद होगी। धन्यवाद दोस्तों। अगर आप चाहते हैं इसके ऊपर एक हम लोग स्ट्रेटेजी वीडियो लाएं कि कैसे पेपर की तैयारी करें, किस सब्जेक्ट को ज़्यादा वेटेज दें, कहाँ से पढ़ें, क्या करें, तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करके बताएं, हम लोग आपको मटेरियल प्रोवाइड कराएंगे। धन्यवाद।